खुश रहना और खुश दिखना दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है। जरूरी नहीं कि हर गलती करके और फिर खुद सीखा जाए, अगले को बर्बाद होते देखकर भी हम सीख सकते हैं, और अगर अपनी ही गलती से सीखेंगे तो ये ज़िंदगी छोटी पड़ जाएगी। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। अब क्लास की क्वालिटी बदल चुकी है, बिल्कुल सही सुना आपने। अब हम आपको क्वांटिटी नहीं क्वालिटी देते हैं। क्या क्या पढ़ेंगे इस क्लास में, आ, सब कुछ पहले हम यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे, उसके बाद फिर हम क्लास में आगे बढ़ेंगे। आज दो घंटे चालीस मिनट की रिसर्च के बाद आज ये क्लास मैंने रेडी किया है। सबसे पहले इसमें कंटेंट क्या क्या होगा वो देख लीजिए कि आपको क्या क्या मिलेगा पूरी क्लास में। इसमें आप पढ़ेंगे रिलेशन बिटवीन, यानी इन सब के बीच में संबंध, उनके क्या कॉन्सेप्ट होंगे, क्या फार्मूले होंगे, सारा निचोड़ एकदम घोल के पिला देने वाले हैं। पहला आयत और त्रिभुज, यानी relation between rectangle and triangle, त्रिभुज और आयत में क्या क्या समान होता है ये पढ़ेंगे। हम्म बिल्कुल एग्जाम्पल के साथ बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है। वर्ग और त्रिभुज में क्या रिलेशन होता है, स्क्वायर एंड ट्रायंगल में क्या रिलेशन होता है, पैरेललोग्राम एंड रेक्टेंगल में क्या रिलेशन होता है, और इंपॉर्टेंट कुछ थ्योरी पढ़ेंगे, थ्योरम प्रमेय बोलते हैं ना उसे, और दस महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं फिर ये पिटारा। उसके पहले सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक कर देंगे, और हाँ पूरा क्लास को देखना है, बीच में छोड़ के कतई नहीं जाना है। आगे बढ़ें, डेली क्लास के लिए टेलीग्राम पे हमें जरूर ज्वाइन कर लें, फ्री क्लास होती है। आइए, त्रिभुज और आयत में क्या संबंध होता है, relation between triangle and rectangle. साथियों कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम इसको समझेंगे। सबसे पहले देखिए, कह रहा है कि एक आयत जिसकी लंबाई 6 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और उसके बाद विचार कीजिए, सोचिए, गेस करिए। क्या गेस करना है? कह रहा है कि विचार कीजिए यदि आयत में एक विकर्ण, विकर्ण मीन्स होता है डायगोनल, एक क्या हो, डायगोनल को खींचा जाए तो इस प्रकार बने दो समान समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा, ठीक है, आयत के क्षेत्रफल में क्या संबंध होगा, यानी जो ये बनेगा, कहाँ गया, एक मिनट एक मिनट, ये कहने का इनका ये मतलब है, रुको मैं बना देता हूं। इस तरह से जो बनेगा फिगर, ध्यान देना मेरे भाइयों, इनका ये कहना है कि अगर हम ऐसे दो क्या बनाएंगे, रेक्टेंगल, सही खींचा है ना, कोई दिक्कत नहीं। इनका ये भी कहना है इसमें कि हम इसमें एक डायगोनल खींच देंगे, ठीक है भैया, तो ये जो विकर्ण है हमेशा इसको क्या करता है, दो बराबर भागों में बांटता है। सीधा यहां से जाना चाहिए, ध्यान रहे हल्का मेरा तिरछा हो गया है, समझ रहे हो ना। ये क्या है, एक आयत है, एक रेक्टेंगल है। ये इनको दो ट्राइंगल में बांट रहा है, आधा आधा। कैसे, देखना समझना। ये बीच की जो लाइन गई है मेरे भाई, ये बीच वाली जो लाइन गई है ना बाबू, ये ए चल जा, ये जो लाइन गई है ना, ये इनको दो बराबर बराबर पार्ट में बांट रही है। अगर इनके हम नाम कुछ ऐसे रख दें, ए बी सी डी, तो यहां पर आप देखो एक त्रिभुज बन रहा है, एक नहीं बन रहा, दो बन रहा है। कौन कौन सा भैया, एक त्रिभुज तो ये बन रहा है। मैं आपको थोड़ा इसको पोत के दिखा देता हूं रंगीन करके। देखो दो ट्राइंगल बन रहा है, एक तो ये बन रहा है, ठीक, आ, ये देखो बन गया ना, एक ये बन रहा है, एक ऊपर वाला बन रहा है ब्लैक वाला। सभी समझ रहे हो ना? तो क्या बन रहे हैं, दो ट्राइंगल बन रहे हैं। समझना है आज बहुत मजेदार तरीके से, याद रखना। दो त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज ये बन रहा है, एक त्रिभुज मैं और दिखा देता हूं, आप लोग देख ही रहे हो तो फिर लगे हाथ देखो, एक ये भी बन रहा है। तो इनमें क्या हमें करना है भैया, ये चीज समझना आप सभी प्यार से। इसमें क्या करना है बाबू, इसमें कह रहा है कि क्या रिलेशन है वो हमें निकालना है। हाँ, अब देखो मैं मोटा मोटा आपको बता देता हूँ, पूरा काहे को रंगू नहीं तो ये खराब हो जाएगा, एक में मिल जाएगा, जाने दीजिए। आप समझ गए जो मैं कहना चाहता था वो आप समझ गए ना। इन दो त्रिभुजों का जो क्षेत्रफल होगा ना भैया, अलग अलग, वो पूरे इस आयत के क्षेत्रफल के बराबर होगा। एक छोटा सा उदाहरण समझ लीजिए। अगर मैं कहूं कि भैया बाबू प्यारे मेरे, पहले त्रिभुज जो ग्रीन कलर है, अगर इसका क्षेत्रफल चार सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसका भैया चार सेंटीमीटर स्क्वायर है, सिंपल सी बात है दोनों का बराबर ही होगा एरिया, आधा आधा कट रहा है ना वो। तो जो पूरे आयत का क्षेत्रफल होगा, कंप्लीट रेक्टेंगल का जो एरिया होगा वो आठ सेंटीमीटर का स्क्वायर होगा। समझ गए? यही कंसेप्ट होता है इसमें बस, कि एक जो विकर्ण होता है वो आयत को पहले तो दो बराबर भागों में बांटता है, ये क्या करता है, दो बराबर भागों में इसको बांट देता है, और दूसरा इस तरह से जो ये बराबर भाग होते हैं, ये और ये वाले, इनके जो क्षेत्रफल हैं वो पूरे आयत के क्षेत्रफल के योग के बराबर होते हैं। यही कॉन्सेप्ट था, समझ गए? इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई, वो क्वेश्चन मैं कराऊंगा, अभी टेंशन नहीं लेने का है। इनको देख लो क्या कह रहा था, क्वेश्चन दिया था इसमें, इसमें छः और चार दिया गया है, तो इसको रख करके चलो निकाल के दिखा देता हूं, हल करके। अभी तो मुंह से बता रहा हूं, पता नहीं सही बताया कि गलत, सिद्ध करके देखो, मैथ की यही अच्छाई है। बाप से बेटा, बेटे से बाप का पता लगा जाता है इसमें। आइए दिखाते हैं कैसे। चार और छः दिया है, चलो चल भैया, चार और छः दिया है तो चार और छः रख लेंगे। आ जाओ, हम बैक में आते हैं, चार और छः रखते हैं, ठीक है। चार और छः, चलो चल भाई, चल भाई, ये चार दिया है, ये ये चार दिया था भैया, बाबू ये चार नहीं दिया था यार, ये मेरे भाई आ, ये छः दिया था, ठीक है। सबसे पहले हम इस पूरे आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है। पूरे आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम इसमें अभी इसको विकर्ण को भी हटा देते हैं। तो चलो, आयत का क्षेत्रफल सबको पता है, बोलो, सब पढ़ाया हूं। आयत का क्षेत्रफल क्या होता मेरे भैया? बताया था कि किसी भी बंद आकृति की लंबाई चौड़ाई के गुणनफल को क्षेत्रफल कहते हैं। ऐसा तो नहीं था, ऐसा था कि किसी बंद आकृति द्वारा जितना क्षेत्र इसके अंदर घेरा गया वही इसका क्षेत्रफल है, है ना। जैसे हम कमरे में होते हैं तो जितना हमारे कमरे में जगह है वही हमारे कमरे का Area है, सिंपल है। तो इसके लिए क्या करते हैं, लंबाई का एक ले लेते हैं, चौड़ाई का गुणा कर लेते हैं। तो छः गुणा चार बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर का है को लगता है, बता चुका हूं, क्योंकि इसका जो इकाई दिया है वो सेंटीमीटर में है और सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में गुणा होता है, इसलिए स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। अब एक बात बताओ तुम, पता है क्या, पूरे आयत का चौबीस आया ना। अब अगर इस आयत को दो बराबर पार्ट में बांटें और दोनों का अलग अलग त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालें और उसको जोड़ें, समझ रहे हो, तब इसके चौबीस के बराबर आना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो सही है, नहीं तो गलत है, समझ रहे हो। तो चलो देखते हैं, चलो फट से इसको लिखो। आ, मैं देखता हूं कहां से इसको करवाना था। हम्म लिखो लिखो फटाफट इसको लिखो लिखो, मैं प्रूव करके दिखाता हूं। हम्म लिख लिया भैया, आगे बढ़े, चलो फिर आओ, चलो। तो अब हम आते हैं इसको सिद्ध करने पर। क्लास को एंड तक देखना, आज पढ़ा नहीं रहे, सिखा रहे हैं, एकदम घोल के पिला देंगे, बस देखते रहना लास्ट तक। बिल्कुल आज इसका आपको रसास्वादन मिलेगा। चलो ये दो क्या हो गए, त्रिभुज हो गए, ट्रायंगल। ओके ओके, चलो भैया ये फोर है, ये सिक्स है, तो ये भी सिक्स है, इसको भी फोर लिख लो, इसमें कोई बुराई नहीं है। अब त्रिभुज जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, हाँ क्या बन रहा है? समकोण त्रिभुज बन रहा है ना। बताओ, आयत का प्रत्येक कोण नब्बे होता है, तो ये भैया ये नब्बे है ना बबुआ, तो ये नब्बे है तो क्या बन रहा है? एक समकोण त्रिभुज बन रहा है कि नहीं बन रहा है ना? अगर इसको काट के हम अलग कर दें, निकाल दें इसमें से, तो क्या होगा? एक समकोण त्रिभुज होगा कि नहीं? देखो मैं काट के इसको निकालने की कोशिश करता हूं, देखो ये निकलता है क्या? ए भाई कट जा तू, कट जा यार। अरे नहीं कट रहा अरे बाबा ये, एक मिनट रुक जाओ, मैं काट के देखता हूँ, अगर कट जाए तो ठीक है। इसमें से अगर ये इसमें से कट जाएगा तो मैं इसमें से इसको निकाल लूँगा, नहीं कटेगा तो अलग बनाऊंगा। ये नहीं कटेगा ना, कट, तुम इसी में घुसा रहा, घुसा रहा, घुसा रहा, इसी में मत कट। चलो देखो, मतलब तो आप मोटा मोटा वैसे समझ रहे हो, छोड़ो जाने दो। हम्म हमें क्या करना है, मैं यहाँ बना देता हूँ एक और। इस तरह से जो हमारा आकृति बनी है मेरे भैया, यहाँ पर बी लिखा है, यहाँ पर डी लिखा है, यहाँ पर ए लिखा है ना। ये ये क्या है? नब्बे है। ये आपको छः दिया है, आपको चार दिया है। अब बताओ इसको निकाल लोगे कि नहीं? अरे पाइथागोरस प्रमेय लगा के निकाल लोगे ना, लेकिन उसका तो हमें काम ही नहीं है। क्यों? क्यों काम नहीं है? क्योंकि हमें क्या करना है, इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बताओ? समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल आधार गुणे ऊंचाई होता है, क्या होता है बताओ? होता है ना? हाँ कर लोगे भाई, सिंपल है, एकदम सिंपल है। चलो तो देखो, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई यानी बी इंटू एच, तो one upon two into B का मान कितना है फोर, एच का मान कितना है, अरे यार हाइट और बी मतलब बेस, ठीक है, चाहे इसको इधर करो इधर करो कोई फर्क नहीं पड़ता है, फिलहाल मैं सीधा कर देता हूं। तो ये लो ये लो ये लो, तो दो तिहाई छः, तीन चौका कितना हो गया बारह, यानी इसका क्या आया, ये बारह सेंटीमीटर स्क्वायर आया, पहला बारह आया ना भैया हो। अगर सेम माप है दूसरे वाले त्रिभुज का, उसका भी तो बारह आएगा, बोलो आएगा ना कि नहीं आएगा ना? तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल, दोनों का क्षेत्रफल जोड़ देंगे, इसके बराबर आ जाएगा। बोलो आएगा कि नहीं? किसी को कोई तकलीफ है तो बता देना। जब टोटल आयत का चौबीस आया था, आया ना, आया ना, तो इसमें से जो मैंने एक त्रिभुज निकाला काट करके इधर, इसका कितना आया, बारह आया। तो भाई सिंपल सी बात है, इसको जोड़ेंगे तो चौबीस हो जाएगा। कैसे? पे यार अभी तो आधा का निकाला हूं केवल ना, हाँ आधा की निकाला हूं, जो आधा बचा उसको भी निकाल लोगे, हो गया डन। आगे बढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है।
चलो डन। आ, तो ये हो गया प्रूफ, पहली कहानी खत्म। आगे क्या है, दूसरा इसमें क्वेश्चन के लिए दिया गया है बहुत सारी जगह, आप चाहें तो इसमें क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन हम आगे बढ़ते हैं। चलो, सभी को मेरी बातें समझ में आ रही एकदम ठीक है। कह रहा वर्ग और त्रिभुज में क्या संबंध होता है। अच्छा, आयत से आपने क्या क्या सीखा, जो रिलेशन था सिर्फ उतना मैंने बताया कि वो क्या करता है, जो विकर्ण होता है वो दो बराबर त्रिभुजों में बांटता है आयत को, और उन त्रिभुजों के जो क्षेत्रफल हैं उनका योगफल पूरे आयत के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। इसमें कह रहा है कि किसी वर्ग को, किसी वर्ग को यानी स्क्वायर को यदि हम विकर्ण यानी डायगोनल के माध्यम से चार बराबर भागों में बांटते हैं तो वर्ग का जो क्षेत्रफल है वो चारों त्रिभुजों के क्षेत्रफल के बराबर होता है। सबसे ज़्यादा टाइम आज मुझे इसमें लगा समझने में कि आपको कैसे बताऊंगा मैं। देखो, हल करना अपना आसान होता है लेकिन अगले को समझाना थोड़ा मुश्किल होता है। कहते हैं maths क्या है, maths समझना और ऐसे नहीं, maths पढ़ाना और maths जानना दोनों अलग अलग बात है, है ना। कहीं सुना था आपने, बताना कहाँ सुना था। तो ये क्या है, ये था तो एक डायगोनल यानी विकर्ण, लेकिन थोड़ा सा ये तिरछाएगा हो, ठीक है, समझ रहे हो। ये चार बराबर बराबर क्या बन रहे हैं, त्रिभुज बन रहे हैं, और ये इनको नब्बे पर काटते हैं, ये इसकी खासियत होती है, ठीक है। इसमें सेम वैसे ही कंडीशन है, जो चारों अलग अलग त्रिभुज आए हैं इनका जो क्षेत्रफल होगा वो पूरे वर्ग के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा। उदाहरण ऐसे समझ लो कि अगर पूरे वर्ग का क्षेत्रफल चार सेंटीमीटर स्क्वायर होगा भैया बाबू, तो इनमें एक त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ठीक है। वन एक का होगा, वन दूसरे का, वन दूसरे का, वन दूसरे का, इस तरह से चारों का जोड़ के चार होगा। समझ गए कैसे, वो मैं दिखाता हूं आगे सिद्ध करके। ये क्या है, फार्मूला है, इसको यहाँ से आप देख सकते हैं। इसको अभी आगे हम प्रूफ करके आपको दिखा रहे हैं, ठीक है मेरे भाई। चलो आ जाओ, आइए अब इसको हम प्रूफ करके दिखाते हैं। मान लो कि ये जो त्रिभुज अभी आपको मिला था, यहाँ दिख रहा है ना, पक्का दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। चलो इसको मान लेते हैं कि इसकी साइड फाइव सेंटीमीटर है। कितना है, पाँच सेंटीमीटर मैंने मान लिया। ये मैंने स्क्वायर बनाया है, आप मान लेना, थोड़ा सा ओण बोण है, अलग बात है, ठीक है। चलो तो इनको क्या किया मेरे भैया, हमने इसमें एक विकर्ण खींचा, ये डायगोनल खींचा, अब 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 अगर मैं इनका नामकरण कर देता हूं तो कोई बुराई नहीं है, नामकरण होना ही चाहिए, जब नए नए निकल रहे हैं तो नाम तो रखा जाएगा। अरे मतलब त्रिभुज। चलो अब क्या है, आ, अब हमें सबसे पहले तो पूरे वर्ग का क्षेत्रफल पता होना चाहिए, तो उसको निकाल लेते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र कमेंट करके बता लल्लू, बताओ कितना। देख रहा हूं, हाँ बहुत अच्छा, वेरी गुड। कमेंट नहीं पढ़ेंगे, कमेंट नहीं, कमेंट का चक्कर छोड़ो, अब नंबर नीचे चल रहा है उस पर संपर्क करो, पढ़ाई होने दो। चलो तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है मेरे भैया भुजा का स्क्वायर। क्या होता है मेरे भाई? भुजा का स्क्वायर। भुजा दी गई है पाँच, यानी फाइव का स्क्वायर कह सकते हैं कि पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना? Twenty five centimetre square. उधर साइड में मुझे लगता है दिख नहीं रहा, थोड़ा कट रहा है, तो मैं इनको थोड़ा इधर खिसका देता हूँ। सकेतम समधियान कर रहे हैं ये लोग। ए भैया थोड़ा इधर आ जा रज्जा, काहे को उधर जा रहे हो ज़्यादा, उधर ना जाओ, दिख गए ना? चलो ठीक है। अब हमें क्या मिल गया? पूरे वर्ग का क्षेत्रफल मिल गया। हमें यह प्रूव करना है कि इसके एक एक त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो सबको जोड़ें तो इसके बराबर आना चाहिए पच्चीस के, ठीक है। चलो अब एक चीज यहाँ पे समझना है, मगर बड़े ही प्यार से समझना है, अच्छे से। हाँ चलो, ये क्या है? एक त्रिभुज है, समझना मेरे भाई, यहाँ पे समझना मेरे बाबू। देखो ये क्या है? त्रिभुज है। अब हम जो इतना कलर कर रहे हैं ना, जितना इसमें गंदा कर रहे हैं ना, इसका जो एरिया है, हाँ इसका जो एरिया है हमें वो फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? एरिया, यानी हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो आप मुझे बताओ कौन कौन निकाल लेगा इसका क्षेत्रफल? कहो भाई, कहो भैया निकाल लोगे? जितना मैंने रंगा इसका क्या करना हमें? एरिया निकालना है। इसका एरिया के लिए हमें क्या क्या चाहिए? ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु है कि नहीं? सिंपल सी बात है, इसकी जो ये साइड है, देखो भाई ये साइड और ये साइड आपस में बराबर है, बोलो है कि नहीं? क्योंकि एक वर्ग है, वर्ग क्या करता है, उसका जो डायगोनल होता है, विकर्ण होता है, वो एक दूसरे को बराबर बराबर डिवाइड करता है। तो कुल मिलाकर के जो ये साइड है, ये और ये आपस में बराबर है। लेकिन अफसोस की बात है, बराबर तो है लेकिन पता ही नहीं है। ये खुशी की बात है कि है कितना ये नहीं पता। हाँ जो भी है वो बराबर है आपस में, बस जैसे कहा जाए कि जितना पैसा तुम्हारे जेब में उतना हमारे भी है, लेकिन पता किसी को नहीं है, ना तुम्हें पता है ना हमें पता है, दोनों लोग खुश हैं।
समझ रहे हो ना? हाँ चलो आगे बढ़े। अच्छा है ना, एकदम बढ़िया है। चलिए तो पता कैसे करेंगे, उसके लिए पहले हम इस डायगोनल का पूरा विकर्ण निकालेंगे। क्या बोल रहा है ये, डायगोनल का नहीं, स्क्वायर का, वर्ग का डायगोनल निकालेंगे, समझ रहे हो? वर्ग का विकर्ण निकालेंगे, विकर्ण को इंग्लिश में डायगोनल बोलते हैं, ठीक है। चलिए तो इसका सूत्र होता है, यहां पे देखो, समझो और लिखो और काम आगे बढ़ाओ। चलो तो वर्ग का विकर्ण बराबर, वर्ग का विकर्ण बराबर होता है अंडर रूट टू गुणा भुजा, ये होता भैया। तो अंडर रूट टू गुणा भुजा का मान पाँच है, इसका मान one point four one four something होता है, पाँच से इसमें गुणा कर लोगे हो जाएगा ना, लगभग में सात के लगभग आएगा। क्यों, कर लोगे कि नहीं? सात के लगभग आता है, इसका मान इससे और बड़ा होता है, ठीक है। ऐसे करो, कितना आ रहा है, पाँच चौक बीस, हासिल दो, पाँच एकम पाँच दो सात, और पाँच चौक बीस, पाँच एकम पाँच दो सात, सेवन पॉइंट जीरो सेवन समथिंग आता है सेंटीमीटर, ठीक है। ये क्या आ गया डायगोनल। याद रहे कि ये पूरा का माप आया है चाचा लोग, ये पूरा का माप आया बाबू seven point zero seven zero, ये पूरा पूरा। तो एक बात बताओ तुम का, अगर ये पूरा पूरा सात दशमलव सात है, हाँ सात दशमलव जीरो सात जीरो है समथिंग, तो आधा इसका हाफ होगा ना, होगा ना, हाँ आधा इसका हाफ होगा तो कितना होगा, three point five, three point three five three लगभग होगा, ठीक है, जो भी। तो इसको हम मान लेते हैं कितना है ये, थ्री पॉइंट थ्री फाइव थ्री करके देखो आधा वही होगा ना, करके देखना फिर मुझे बताना, लगभग में वही होगा और इसका मान लगभग में ही आएगा। मैंने यहाँ पर कहीं इसके पहले निकाला था, अब यहाँ पे टाइम उतना तो है नहीं कि मैं निकाल दूँ अभी, तो लगभग उतना ही आएगा, five three five, five three five आएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या आएगा, थ्री पॉइंट फाइव थ्री फाइव, समझ गए ना इसको। था ये सिद्ध होता है कि अगर किसी भी वर्ग को चार बराबर भागों में बांटा गया तो उसका जो चारों का त्रिभुजों का क्षेत्रफल है वो पूरे वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर होता है, ठीक है। आगे बढ़ें, कुछ कंफ्यूजन रह जाएगी तो बता देना, ठीक है। चलिए अब समांतर चतुर्भुज और आयत में संबंध, पैरेललोग्राम एंड रेक्टेंगल में क्या क्या रिलेशन है इसको देख लेते हैं। चलिए आइए, पैरेललोग्राम क्या होता है जानते हो? एक त्रिभुज जो, सॉरी, जो आयत होता है ना, उसी आयत को हल्का पिचका दो ऐसे बस। जैसे आपने टेबल देखा है, स्टडी टेबल, घर में कोई छोटा सा लाया उस पर चढ़ जाओ तो क्या होती है, इसे मिचक जाती है। देखे हो कि नहीं? ट्राई करके ना देखना, हज़ार पाँच सौ का नुकसान हो जाएगा। मतलब हल्का सा लो, मतलब लुल्ल हो गई जिसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मतलब मतलब अब तुम समझ गए क्या मैं बोल रहा हूँ, है ना। तो ये ऐसे ही कुछ है, इधर का इसका इधर को लटक गया है बस। तो इसमें बिल्कुल सिंपल सा थोड़ा सा डिफरेंस है। इसमें लंबाई और चौड़ाई लेते हैं, लंबाई और चौड़ाई क्षेत्रफल निकालने के लिए, और इसमें क्या लेते हैं भैया, आधार और ऊंचाई। ऊंचाई इसमें सीधा सीधा ऐसे नापते हैं, ऐसे आधार और ऊंचाई ये वाली, ठीक है, बस इतना सा अंतर होता है। जैसे इसमें समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आधार गुणे ऊंचाई होता है, वैसे इसका लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। बस एकदम सेम टू सेम चौड़ाई को ऊंचाई से चेंज कर देना है, बाकी सब वही रहेगा, याद रखना इसको। चलो आगे बढ़ें, क्वेश्चन आ गया अब आपके लिए, कुछ अभ्यास प्रश्न हो जाए इंपॉर्टेंट, खटाखट जल्दी जल्दी से। कह रहा कि निम्न में प्रत्येक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मुझे कमेंट करके बताओ दादा लोग कितना आएगा, जल्दी बताओ। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर Area ऑफ पैरेललोग्राम इक्वल क्या होगा, आधार गुणे ऊंचाई, यानी बेस इंटू हाइट। तो बेस सेवन है, हाइट फोर है, फाइनल में ट्वेंटी एट सेंटीमीटर का स्क्वायर। कोई डाउट नहीं किसी को? इसका पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पे मिल जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें देखो भैया हाइट दी गई है तीन सेंटीमीटर और इसका बेस दिया गया फाइव सेंटीमीटर। Area निकाल लोगे, कमेंट करो फट से कितना आएगा। क्या है शर्मा रहे हो? हम्म, आ जाएगा ना। Area बराबर क्या होगा? अरे Area मतलब क्षेत्रफल बराबर base into height, five into three equal fifteen centimetre का स्क्वायर। ये हो गया आंसर चुटकियों में। आगे बढ़ो, इसका करना है, इसको भी वैसे ही कर लेंगे। Area बराबर या फिर क्षेत्रफल बराबर base into height, three into five into two into five. अब इसमें कुछ लोग लटक गए होंगे एकदम दुआ पड़वा जैसे, उनको नहीं आ रहा होगा, कहीं तो दशमलव होगा, अब तक तो मजा आ रही थी। कहो नहीं आ रहा है? आएगा, देखो बहुत सिंपल है। पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, दशमलव को भूल जाओ, दशमलव को मारो पटक के उधर हटाओ इनको, ऐसे गुणा करो पहले। तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस हासिल आया बारह, और पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर दस पचासी दो सत्तासी, आठ सौ पचहत्तर आएगा। आठ सौ पचहत्तर दो अंक पर दशमलव लगेगा, एट पॉइंट सेवन पाँच सेंटीमीटर का स्क्वायर।
है ना कितना मजेदार। कोई तकलीफ दुख दर्द तो बता देना। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन, 4.8 एंड 5 सेंटीमीटर। ये 4.8 है, इसको देख लो प्यार से, का है ये 4.8 है, यहाँ पॉइंट लगा है, लो दिख गया है, दिख तो रहा है। तो इसका एरिया आप लोग मुझे बताओगे कमेंट करके, अब मैं नहीं बताने वाला हूँ, आप लोग भी कुछ कर लो, अपंग ना बन जाओ एकदम से। एक क्वेश्चन थोड़ा अलग है, क्या कहता है ये, इसको लिखो जल्दी फिर बताते हैं। इसमें भैया क्या दिया है देखो, इसमें एक एरिया दिया है और कुछ चीज़ें निकालना है। अगर आप लोग NCERT किताबें लिए हैं ना, तो NCERT किताब में आप देखेंगे आपका ये पेज नंबर पे मिल जाएगा, पेज नंबर 230, ठीक है। कोई कंफ्यूजन होगा तो कमेंट करना, उस पर क्वेश्चन दिया है। चलो दिख रहा है, कह रहा कि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल 24 सेंटीमीटर स्क्वायर है। मुझे लग रहा थोड़ा सा कम दिख रहा है, आप दिखा? अरे एकदम चौचक दिख गया होगा। चलो 24 सेंटीमीटर है, आ, तो आधार 4 है, तो ऊंचाई यक्स ज्ञात कीजिए। यानी ये लाइन हमें क्या करना है भैया बाबू, ये हमें निकालना है। क्या करना है, निकालना है। चलो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर लिखो, आंख थोड़ा चमक रही होगी, मैं अभी हटा दे रहा हूं इस कलर को। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, आधार गुणे ऊंचाई होती है। यक्स क्या है, इसमें हाइट है, याद रखना ये क्या है, ये हाइट है। इसको घुमा करके भी आप ट्राई करके देखो, ये क्या है भैया, ये हाइट है, इसको घुमा लो, इसे क्या ऊंचाई है। तो आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो क्षेत्रफल दिया ऑलरेडी 24, इधर रख दो, तो यक्स गुणे चार, तो चौबीस बटा चार बराबर यक्स, इसको काटोगे छः आएगा, हम कह सकते हैं यक्स बराबर छः सेंटीमीटर। ये क्या आ गया आपका, हाइट आ गया। कोई डाउट तकलीफ दुख दर्द तो बता दो। आगे बढ़े नेक्स्ट, चलो आगे बढ़ते हैं। आ गया फिर मजेदार वाला कलर। निम्न त्रिभुजों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एकदम वैसे है, त्रिभुज आ गया, ये भी वैसे है, बिल्कुल सुंदर सा है। तो कर लोगे ना सभी वही क्या, अरे यार समकोण त्रिभुज बन रहा है ना, समकोण बन रहा है ना, बीच में 90 बन रहा है ना, तो लिखो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो बेस इंटू हाइट, तो वन अपान टू, बेस क्या है फोर है, हाइट टू है, टू से टू गायब हो गए हो, तो चार सेंटीमीटर का square. This is the correct answer, लिख लो।
कोई दिक्कत नहीं किसी को। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें देखो, इसमें हाइट दो दिया गया साइड में और इधर नीचे क्या दिया गया, बेस तीन दिया गया है। इसमें भी हमें Area निकालना है, तो इसको भी वैसे कर लोगे ना, कोई दिक्कत परेशानी तो बता देना। One upon two B into H करके मुझे बताना कमेंट करके। चलो टेन नंबर, इसको भी कर लोगे। इसमें कह रहा बीसी ज्ञात कीजिए यदि त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल दिया है और ऊंचाई दी गई है। बीसी ज्ञात कीजिए मतलब ये ज्ञात कीजिए, इसका टोटल क्षेत्रफल और ऊंचाई दी गई है। भाई बहुत सिंपल है ये भी यार मेरे भैया, ये भी वैसे है। तो क्या लिखोगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, सूत्र लगाओ फटाफट, एक बटा दो बेस इंटू हाइट। क्षेत्रफल दिया है छत्तीस, वन अपान टू बेस कितना है नहीं पता है, हाइट कितना है तीन, गुणा कर लो कितना आएगा आपका ये छत्तीस बराबर तीन बी बटा दो, क्रॉस मल्टीपल करोगे तो बी बराबर आएगा छत्तीस गुणा दो बटा तीन, तीन से काटोगे बारह आएगा, बराबर कितना आएगा चौबीस सेंटीमीटर। बेस कितना आ गया चौबीस, कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं। अब अगर बेस और हाइट का गुणा करें तो क्षेत्रफल भी आना चाहिए। देखो सही है क्या ये, चौबीस को तीन से गुणा करके दो से भाग करो, दो से भाग करोगे इसको बारह आएगा, बारह तीन छत्तीस, सही है, ठीक है। तो इस तरह से साथियों आपका ये सेशन ओवर होता है। आपने 40 मिनट के अंदर 10 क्वेश्चन, 4 कॉन्सेप्ट और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सीखा। अगर ये live class होती मेरे साथियों ना, तो live class में याद रहे आप ये 10 क्वेश्चन जो मैंने बताया यही ना पढ़ पाते, क्योंकि उसमें हमें बहुत कुछ देखना पड़ता है, क्लासवा चल रही कि नहीं चल रही है, कोनो लड़की लड़का आपस में बतला रहा है कि नहीं बतला रहा है, कोनो गड़बड़ कर रहा है उसको भी देखना है, आवाज़ नहीं आ रही उसको भी देखना है, इंटरनेट गड़बड़ हो गया बफरिंग करने लगा उसको भी देखना है, कैमरा डिस्चार्ज हो गया उसको भी देखना है, मतलब बहुत कुछ देखना पड़ता है जब लाइव चलता है, ठीक है। तो अगर ईमानदारी से सीखना है तो इसको देखते रहो, बात समझ में आई। बाकी लाइव में बीच बीच में आता रहूंगा, कोई दिक्कत नहीं, मौज मस्ती करते रहेंगे हम लोग, बातचीत करते रहेंगे। बातचीत की बकैती वाली क्लास संडे को रात नौ बजे लाइव करेंगे, आना खूब बिल्कुल दिल की इच्छा सब पूछ लेना एकदम जो जो होगा मन में, ठीक है। तो संडे को रात नौ बजे लाइव करेंगे। तो इसके बाद अगला क्लास होगा कल। अगर हाँ, अगर आप इसको यूट्यूब पे देख रहे थे तो यूट्यूब वालों के लिए अलग सिस्टम होता है, ठीक है भैया। यूट्यूब वालों को अगला क्लास कब मिलेगा पता है? बता रहा हूं। अगर आप एप्लीकेशन में हैं तो PVR study app में आपका क्लास अगला कल ही चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई छुट्टी नहीं है। लेकिन अगर आप यूट्यूब पर थे तो इस क्लास को आप कब देख रहे हो?
सत्ताईस तारीख है ना शायद आज, सत्ताईस को देख रहे हो ना? तो अगली क्लास कब चलेगी आपकी? आ, बता देता हूँ मैं, क्लास में बता देता हूँ। यूट्यूब वालों के लिए अट्ठाईस, उनतीस, तीस बंद रहेगा आपका। इकतीस तारीख को आपका अगला क्लास आएगा, मतलब इस साल के अंत में, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट इकतीस तारीख को नेक्स्ट पार्ट आएगा ऑन यूट्यूब। और जो बच्चे ऐप में हैं उनको तो रेगुलर देखना है, उनका कोई छुट्टी उट्टी नहीं है, उनको सिर्फ ईमानदारी से पढ़ना है, कम समय में सीखना है। देखो यार, यूट्यूब पे उतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता, हमें बहुत कुछ मेहनत करनी पड़ती है, बहुत टाइम निकालना पड़ता है, तो यूट्यूब पे आ पाते हैं। लेकिन आप लोग क्लास को शेयर नहीं करते हैं, बहुत अंदर से दुख होता है, तकलीफ होती है कि इतना मेहनत करने के बाद भी कोई क्लास को शेयर नहीं करता है। तो ये मन करता है सिर्फ एप्लीकेशन में पढ़ाओ। एप्लीकेशन में उसी क्लास में हज़ार हज़ार बच्चे आते हैं, आपको यकीन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर तीन हज़ार बच्चों ने कोर्स ज्वाइन किया है ना, तो उनके गर्ज है, उनको लगा कि मेरा तीन सौ रुपये लगा है, उसकी कदर होती है। बहुत सस्ते में खरीद लेते हैं लोग उनको, जिनको अपनी कीमत मालूम नहीं होती। समझ रहे हो? ये उन मोहब्बत करने वाले टूटे दिल के आशिकों के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। उनको अपनी कदर नहीं पता होती, कहते हैं ना वो तो गया, वो तो भग गया, वो तो धोखा दे दिया, वो तो चल दिया, निकल दिया। उनको ये नहीं पता है कि वो आपको डिजर्व नहीं करता है। क्यों? क्योंकि दो कौड़ी का इंसान है वो, और आप, आप भाई आप ही हैं, तो कहाँ वो आपके बराबर, समझ रहे हो? जा करके उसने अच्छा किया, आपका उद्धार हो गया, अब आगे बढ़ो आप। Thank you, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। आप नहीं जाना, लेकिन जो जा रहा है उसको जाने दो, आप मत जाना, बने रहना।